नमस्कार, जय जोहार, मैं कोमल साहू स्वागत करता हूं आप सभी का Competition Community के इस ई लर्निंग प्लेटफॉर्म में, जहां पर आज हमारे चर्चा का, हमारे मंथन का एक विषय जिसे हम बोल रहे हैं क्या, छत्तीसगढ़ का आधुनिक इतिहास। अगर आप देखोगे आधुनिक इतिहास, इससे पहले भी हमने प्राचीन इतिहास का वीडियो देखा था, मध्यकालीन छत्तीसगढ़ का इतिहास देखा था, साथ में हमने देखा था छत्तीसगढ़ के कला एवं संस्कृति। अगर मान लो कोई पहली बार ये वीडियो देख रहा होगा और उसको लगेगा सर कि हमको प्राचीन छत्तीसगढ़ का इतिहास पढ़ना है, मध्यकालीन छत्तीसगढ़ का इतिहास पढ़ना है, साथ में हमको क्या पढ़ना है, कला और संस्कृति, तो उन सभी चीज़ों को अगर आप देखोगे, जनजातियों से संबंधित आपको कोई फैक्ट चाहिए होगा कि उनके देवता कौन है, कौन सा गीत गाते हैं, कौन सा पेयजल करते हैं, कौन सा उनका पर्व होता है, कौन सा उनका नृत्य होता है, तो सबके लिए हमने वीडियो बना दिया है। आप क्या करेंगे, अगर पहली बार देख रहे हैं पुराने वीडियो को जाके देख सकते हैं। अगर आपको ऐसे क्या चाहिए, वीडियो और चाहिए, तब आप एक काम कर सकते हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आपको चीजें अच्छी लगी तो लाइक कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। क्लियर भाई? तो अब चलिए, ये तो हो गया हमारे चर्चा का विषय। लेकिन अगर हमको देखना क्या हमारे पेपर में क्या आता है, तो भाई उसके लिए हमको पढ़ना पड़ेगा क्या, आधुनिक छत्तीसगढ़ का इतिहास। तो ये जो आधुनिक छत्तीसगढ़ का इतिहास है, केवल एक आध दो वीडियो में नहीं हो सकता, तो अपन कोशिश करेंगे इसके लिए एक से दो से ज़्यादा वीडियो बना सके, ताकि आपको चीज़ें अधिक से अधिक क्या हो सके जी, क्लियर हो सके और ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें आप अच्छे तरीके से पढ़ सके। तो आपके बेहतर हितों को ध्यान में रखते हुए Competition Community आपके लिए इसको दो तीन रूपों में क्या करेगा, लॉन्च करेगा, लाएगा। क्लियर जी? तो चलिए वीडियो को प्रारंभ करते हैं, श्री गणेश करते हैं। ठीक है जी, पहला पहला क्वेश्चन लेते हैं भाई। पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, राम टेकरी मंदिर रतनपुर। राम टेकरी मंदिर जो रतनपुर में है, इसका निर्माण किस शासक के द्वारा करवाया गया? क्लियर जी। अब हम इससे पहले मध्यकालीन छत्तीसगढ़ पढ़े थे क्या, उसमें सत्रह सौ इकचालीस पढ़े थे क्या? ये जो आपके लिए सत्रह सौ इकचालीस है, इसी सत्रह सौ इकचालीस में भास्कर पंत, तो इसी में क्या भास्कर पंत नाम का क्या था, एक सेनापति था। किसका था भाई, रघुजी प्रथम। तो ये रघुजी प्रथम का जो क्या था, सेनापति था भास्कर पंत। सत्रह सौ इकचालीस में किसके ऊपर हमला करता है, रघुनाथ सिंह। रघुनाथ सिंह आपके लिए याद रखना है क्या, रघुनाथ सिंह। तो ये रघुनाथ सिंह के ऊपर हमला करता है और क्या करता है, जो आपके लिए एक हजार से सत्रह सौ इकचालीस तक लगातार सात सौ इकचालीस वर्षों तक प्रशासन करने वाला आपके पास एक राजवंश था। उस राजवंश को क्या किया, समाप्त कर दिया और अपने प्रशासन का नींव रखा। इसी को बोला जा रहा है क्या, मराठा प्रशासन।
तो आपके लिए सबसे पहली तो ये इंपॉर्टेंट है कि रघुजी प्रथम कौन है। तो आपको याद रखना है जब कलचुरी लोग प्रशासन कर रहे थे तो किसका हमला हुआ? भास्कर पंत। किसका सेनापति था? रघुजी प्रथम। कब किया? 7041। तीनों प्रश्न पूछा हुआ है। अब ये जो रघुजी प्रथम है ये कहाँ का है भाई? नागपुर का। उसको कोई मतलब नहीं है छत्तीसगढ़ का। तो वो क्या करता है, 1741 से लेकर सत्रह सौ अंठावन तक क्या करता है, उसको कोई मतलब नहीं। अब रायपुर जो सॉरी जो छत्तीसगढ़ है वो दो रूप में डिवाइड हो चुका था। सबसे पहले क्या देखे थे? रतनपुर कलचुरी, और दूसरा था आपके पास क्या, रायपुर कलचुरी। तो बोला भैया जिसको चलाना है वो चलाए, हमको हमारा पैसा दे दे। जैसे मालिक होता है घर को क्या कर देता है, बना देगा और किसी दूसरे पीजी में रेंट में दे देगा कि तुम भाई समय समय में हमको हमारा पैसा दे दो, हमको किसी चीज से कोई मतलब नहीं। लेकिन क्या हुआ, <laughs> ये जो रघुजी प्रथम था, ये रघुजी प्रथम का पुत्र था कौन आपके लिए, बिंबाजी भोसले। तो यही तो बिंबाजी भोसला को याद रखना, यही राम टेकरी मंदिर का निर्माण कराता है कहाँ पे, रतनपुर पे। अब आपको स्टोरी याद रखना है बिंबाजी भोसला। बिंबाजी भोसला आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, कम से कम चार पांच प्रश्न बनते हैं आपको कहाँ से, बिंबाजी भोसला से। क्लियर जी? तो बिंबाजी भोसला याद रखना किसके पुत्र थे, रघुजी प्रथम के पुत्र थे। अब देखिए इसके फादर है रघुजी प्रथम और ये आना है इनको कहाँ, छत्तीसगढ़। अब ये छत्तीसगढ़ आए तो जब आप राजनांदगांव देखोगे, राजनांदगांव देखोगे ना जी, तो ये आपके लिए पड़ता है इधर राजनांदगांव, ये ऐसा ये है आपके लिए क्या, दुर्ग और रायपुर। तो जब ये राजनांदगांव आए कहाँ से, national highway 53, national highway 53 से इंटर किए कहाँ पे, ये जगह है आपके लिए राजनांदगांव। तो राजनांदगांव गए तो जैसे अभी आप देखते हो मराठा प्रशासन, तो आपके लिए महाराष्ट्र है। महाराष्ट्र में एक जनता सॉरी एक पार्टी है, उस पार्टी को क्या बोलते हैं हम लोग, शिवसेना। वो शिवसेना जो कट्टर हिंदू होने का क्या करता है जी, अच्छा पहली बात तो ये कि मैं किसी पार्टी को सपोर्ट नहीं करता, लेकिन मेरे को बताना है इस, इसलिए चीजों को मैं रिलेट करके बता रहा हूँ। जैसे वो क्या है, कट्टर हिंदू हैं, उनके किस में है जी, मैनिफेस्टो में रहता है। तो वैसे ये कट्टर हिंदू थे और इन्हीं जो मराठाओं से पूरे अंग्रेज परेशान थे। तो ये जो मराठा थे ना, इनको देखने की पूरे छत्तीसगढ़ के लोगों की उत्सुकता थी। तो क्या था, जैसी राजनांदगांव गए तो राजनांदगांव और दूसरा एक जगह रहेगा यहीं पे खुज्जी, तो खुज्जी और राजनांदगांव दो जगह पे क्या था, इनका स्वागत हुआ। और जैसे स्वागत हुआ और पूरा छत्तीसगढ़ इसके पिताजी का है, नाम क्या है, रघुजी प्रथम, ये आदमी खुश हो जाता है और दोनों आदमी जमींदार बना देता है। पहला आपको प्रश्न मिला कहाँ से, बिंबाजी भोसला। तो आपको याद रखना राजनांदगांव और प्लस याद रखना खुज्जी, दो जगह को जमींदारी क्षेत्र घोषित करता है आते ही। तो आपको याद रखना राजनांदगांव, आपको याद रखना खुज्जी, दोनों प्रश्न पूछा हुआ है कि किसके द्वारा राजनांदगांव और खुज्जी क्षेत्र को जमींदारी क्षेत्र, जमींदारी क्षेत्र के रूप में क्या किया गया जी, सृजित किया गया। आदमी का नाम याद रखना बिंबाजी भोसला। अब ये पहुंचा सत्रह सौ अंठावन में कहाँ पे, रतनपुर में। अब ये अपना खुद को क्या करता है, स्वतंत्र मराठा शासक घोषित करता है। अगला प्रश्न ये, पहला स्वतंत्र, स्वतंत्र मराठा शासक। तो आपके लिए दूसरा प्रश्न। तीसरा ये पूछेगा, जैसे आप एक नए घर का निर्माण करवाते हो तो नए घर में क्या करता है, कहीं ना कहीं तो मंदिर रखते हो ना। इससे पहले आपके लिए रत्नदेव प्रथम, वही इसी रतनपुर में महामाया मंदिर की स्थापना कराए थे क्या, क्योंकि वो क्या कर रहे थे, पूरे छत्तीसगढ़ पे अपना प्रशासन कर रहे थे। अब ये उनको हरा के छत्तीसगढ़ में क्या पूरा जो छत्तीसगढ़ है इन्हीं मराठाओं का है, तो ये एक नए मंदिर का निर्माण करा रहे हैं। आप सुने होंगे छत्तीसगढ़ में रामटेके, रामटेके एक जात होता है, मैक्सिमम क्या होते हैं जी, मराठी होते हैं। तो वही रामटेके को रिलेट करना इस राम टेकरी से, तो आपको याद रखना बिंबाजी भोसले के द्वारा क्या बनाया गया, राम टेकरी मंदिर। लेकिन ये क्या किए देखे, ये भाई आए थे कहाँ से, इधर नागपुर साइड से पहले कहाँ पहुंचे, राजनांदगांव, राजनांदगांव के बाद कहाँ है, रायपुर, और रायपुर के बाद इधर आ रहे हैं कहाँ पे, बिलासपुर। तो इन्होंने और एक काम किया क्या कि आपके लिए जो रायपुर था और आपका जो रतनपुर था, दोनों का प्रशासनिक एकीकरण कराया। तो ये प्रश्न भी आपको पूछता है कि आपके लिए रायपुर और रतनपुर दोनों का प्रशासनिक एकीकरण, मतलब दोनों को जोड़ दिया। आप अभी जो छत्तीसगढ़ देखते हो तो ये आपको ऐसा जो ऊपर का चार भाग है उसको, तो आपको याद रखना रायपुर और रतनपुर कलचुरी का प्रशासनिक एकीकरण करवाया था कौन, बिंबाजी भोसला। तो आपको याद रखना रामटेकरी मंदिर, आपको याद रखना पहला स्वतंत्र मराठा शासक राजनांदगांव खुज्जी को जमींदारी क्षेत्र, आपको याद रखना रतनपुर और रायपुर को क्या एकीकरण। क्लियर जी, ये था आपके लिए कौन, बिंबाजी भोसला। और अभी आ, <coughs> आप एक प्रश्न का मेरे जवाब दो, अगर होल्ड करना, ध्यान से सुनना फिर बताना, छत्तीसगढ़ में जिलों की संख्या बताएं। ऑप्शन ए है आपके लिए 27, ऑप्शन बी 28, ऑप्शन सी आपके लिए 30 और ऑप्शन डी 33 है। तो आपके लिए है ऑप्शन क्या क्या, आपके लिए ऑप्शन 27, 28, 30 और 33। आप मेरे कमेंट करके बताएंगे, मैं अगले वीडियो में इसको डील करूंगा कि छत्तीसगढ़ में भी वर्तमान जिलों की संख्या कितनी है। यही वो आदमी है जो पहली बार छत्तीसगढ़ को, जैसे अभी क्या है जिले हैं ना, तो इन्होंने क्या किया, परगना, परगना जिले के जगह में आप समझ लो परगना, तो परगना पद्धति लाया कि इन्होंने सोचा कि छत्तीसगढ़ को किस में बांटूं मैं, परगनाओं में। जैसे आप छत्तीसगढ़ अभी जिलों में बटा है ना, तो वैसे ये परगना पद्धति के सूत्राधार थे, सूत्राधार। तो ये केवल इसको क्या किए थे, ला पाए थे भाई, इसको इंप्लीमेंट नहीं कर पाए थे। जैसी सोचे, और ये हर बात में और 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 ऐसे बोलते थे। तो इसके तीन जन भाई थे, तीनों भाई का आपको नाम याद रखना है। सबसे पहले का नाम क्या था, आनंदी बाई, आनंद काटती थी आनंदी बाई। इसको दिन भर मतलब नहीं है, खाली जोमेटो स्विगी ऑर्डर कर रही, दिन भर दबा दबा खा रही है। आपको याद रखना आनंदी बाई आनंद काट रही है। दूसरा याद रखना उमा, और तीसरे का नाम याद रखना रमा। अब क्या होता है, ये आदमी 30 साल तक प्रशासन करता है, कब से कब तक, तो आपको इसका प्रशासन का अवधि याद रखना है, अगर रख सकते हैं सत्रह सौ अंठावन से सत्रह सौ सतासी तक, लगभग 30 साल ये क्या करता है, अपना शासन करता है, उसके बाद निपट लेता है। अब ये निपटी तो ये जो उमा थी ना, ये क्या करती है, सती होंगी। क्या बोलती है, ते मर गए तोर बिना मैं कैसे जूहूं, तो तही मोर चांद रहे, तही मोर तारा रहे, तही मोर भगवान रहे, तुहला देख के मैं जियत रहे हूँ, अब तोर बिना मैं कैसे जो, दुनिया भर का बोल बोल के रो रही है। जैसी इसका चीता जलता है उसी में जा कूद देती है, मतलब ये सती हो जाती है। रमा बोलती है ये केस थोड़ा भारी है, मेरे से सतीवती होना नहीं हो पाएगा, ये चुपचाप सन्यासी बन जाती है, मेरे कोई लेना देना नहीं है भैया, जिसको करना है करो। आनंदी अंदर ही अंदर बिकट खुश हो रही, मन में लड्डू फूटा, एड आता था ना, इसके मन में आए बाएं लड्डू फूट रहा है, आनंदी बाई आनंद काट रही है। तो अगर आपको पूछा जाएगा कि बिंबाजी भोसला के मरने के पश्चात, मृत्यु के पश्चात किसके हाथ में शक्तियों का संकेंद्रण था या प्रशासन किसके हाथ में था, आनंदी बाई प्रश्न पूछा हुआ है, तो आपको याद रखना आनंदी बाई शक्तियों का संकेंद्रण, क्लियर जी? तो आपको याद रखना शक्तियों का संकेंद्रण किसके हाथ में है? आनंदीबाई के। क्लियर जी? आपके लिए आंसर था बिंबाजी भोसला। बिंबाजी भोसला से आपको चार पांच प्रश्न पूछता है। राजनांदगांव, स्वतंत्र मराठा शासक, राम टेकरी मंदिर, रतनपुर, रायपुर का एकीकरण और परगना पद्धति का सूत्राधार। ये सही तैयारी कर रहे हो तो ये आपको सत्तर परसेंट पूछने के चांसेस है। परगना पद्धति के सूत्राधार कौन है? ये लागू करता नहीं है, आपको बता देता हूं, लागू करता कोई दूसरा आएगा तो लागू करता नहीं है, लागू करता कोई दूसरा, आपको जब ऑप्शन आएगा तब बताऊंगा। दूसरा बोल रहा है व्यंकोजी भोसला। अब ये तो निपट लिया, इसके बाद प्रशासन मिल रहा है इसकी बाई को, लेकिन उस टाइम पे लेडीज लोग क्या नहीं करते थे, प्रशासन नहीं करते थे। अगला मिला व्यंकोजी भोसला को। व्यंकोजी भोसला बोल रहा है मेरे कोई लेना देना नहीं छत्तीसगढ़ से। ये आदमी अपना खुश है कहाँ पे, नागपुर पे। अब ये क्या किया, जैसे आपके पास जमीन है या फिर आपके पास घर है, तो मान लो एक घर है, दो घर है, तीन घर, तो तीनों घर में ऐसे सुबह एक घर में, एक घर में दोपहर, एक घर में शाम रहोगे क्या? नहीं, आदमी एक घर में रहता है और अगला जो उसके लिए दो घर रहेगा उसको क्या कर देगा, वो रेंट में दे देगा। तो ये जो आदमी व्यंग <coughs> व्यंकोजी भोसला है वो अब छत्तीसगढ़ को क्या करेगा, रेंट में देगा। और जब आप किसी के रेंट में देते हो ना तो आपको दो टाइप के लोग मिल जाएंगे। एक तो अति अच्छे मिल जाएंगे जो आपको अपने घर जैसे आपके घर को अपना घर समझेंगे, और दूसरे लोग रहेंगे जांगर चोटा या जांगर चोटी, उनको कोई मतलब नहीं आप आपके घर को कैसा रख रहे हैं। तो ये आदमी याद रखना आपको कौन, व्यंकोजी भोसला। ये क्या करेगा, छत्तीसगढ़ को अब बोलेगा सूबा। छत्तीसगढ़ को क्या बोलेगा जी, सूबा। मतलब ये सत्रह सौ सतासी आया है, सत्रह सौ सतासी से लेकर अठारह सौ अठारह तक छत्तीस को, छत्तीसगढ़ को बोला जाएगा क्या, सूबा प्रशासन। मतलब इसका क्या होगा, ठेका होगा। और जो आदमी सबसे ज्यादा बोली लगाएगा, मतलब एक करोड़, दो करोड़, तीन करोड़ ऐसे चालू होगा, और जो मैक्सिमम बोली लगाएगा उस व्यक्ति को छत्तीसगढ़ को दे दिया जाएगा और उसी आदमी को बोला जाएगा सूबेदार। तो आपको अगर पूछा जाएगा सूबा प्रशासन में सर्वोच्च अधिकारी कौन होता था, तो सूबा प्रशासन में सर्वोच्च अधिकारी होता था आपके लिए कौन जी, सूबेदार। तो आपको याद रखना सूबेदार आपके लिए सर्वोच्च अधिकारी। क्लियर जी? आपको याद रखना सूबा प्रशासन कब, सत्रह सौ सतासी से लेकर अठारह सौ अट्ठासी। अब आपको अगला प्रश्न ये पूछता है कि अगर छत्तीसगढ़ में सूबेदार हुए तो कितने सूबेदार हुए? सूबेदार कितने अक्षर का दिख रहा है भाई आपको, चार, इंटू कर देना दो से, टोटल छत्तीसगढ़ में आठ सूबेदार आए। पूछा हुआ प्रश्न है, छत्तीसगढ़ में कुल सूबेदारों की संख्या, तो आठ सूबेदार थे, आपको याद रखना टोटल सूबेदारों की संख्या। क्लियर जी? आपके लिए अगला प्रश्न बनेगा, अब आपको याद रखना है महिपत राव दिनकर, यही महिपत राव दिनकर है, यही आपके लिए क्या है, प्रथम क्या है जी, सूबेदार। तो ये प्रश्न आपको 10 बार से ज्यादा पूछ चुका है कि छत्तीसगढ़ में सूबा प्रशासन में 1787 से 1818 में पहले सूबेदार कौन थे? पहले सूबेदार हैं आपके लिए कौन सा, महिपत राव दिनकर। मैं कहीं क्वेश्चन ऐसे टेप के नहीं उठाया हूं भाई, मैं आराम से पहले ऑप्शन को सोचता हूं ताकि अगर आपको एक प्रश्न बना रहा हूं तो उस एक प्रश्न में 10 से 15 या 20 क्वेश्चन कैसे मैं कवर कर सकूं। क्लियर जी? आप चीजों को देखोगे, अगर मैं 50 ठो स्लाइड ले रहा हूं, आपको ना याद करने में बहुत तकलीफ होता है, तो मैं चीजों को कोशिश करता हूं एक जगह रिलेट करके लिख दूं। हाँ, लेकिन मेरे से पढ़ने के लिए आपको जांगर चोटा या जांगर चोटी नहीं होना पड़े, आपको मस्त कॉपी पकड़ना पड़ेगा, पेन पकड़ना पड़ेगा। क्लियर जी? उसके बाद धीरे धीरे हौले हौले बढ़ना पड़ता है। क्लियर जी? थोड़ा मिलाते जाओ, बड़ा बनाते जाओ, ऐसे एड देखे होगे ना, बस वैसी बात है। क्लियर जी? तो आपको याद रखना है क्या, सूबेदार। आपको याद रखना बीकाजी भोसला। तो बीकाजी भोसला के लिए हमारे पास जगह नहीं है, इसके लिए मैं अलग से ऑप्शन दिया हूं, उस ऑप्शन में इसको डील करेंगे। अभी याद रखना है महिपत राव दिनकर। आपको दूसरा याद रखना है, ये महिपत राव दिनकर अब छत्तीसगढ़ तो का तो आदमी है नहीं, ये आया बाहर से। तो इसमें एक और प्रश्न ये पूछेगा कि जब महिपत राव दिनकर आया था तो इस समय शक्तियों का संकेंद्रण किसके हाथ में था? एक जन लेडीज है जी चब्बिन। जैसे डोगरी लोग क्या हो जाता है, घर में अथाह पैसा रहेगा लेकिन उनके हाथ से एक रुपया नहीं छूट रहा है दूसरे घर। पहली जैसे मैं बचपन में था और मेरे यहाँ कोई मेहमान आ रहा है, मैं पाँव पड़ रहा हूँ, सिर्फ इसलिए पाँव पड़ता था पैसा देंगे करके। अगर मैं देख लेता था, अगर मैं क्या कर रहा हूँ, पाँव पड़ रहा हूँ, ये पैसा नहीं दिया, तो मैं दोबारा 3 बार पाँव नहीं पड़ता था। जैसे मैं 1 2 3 करके 3 बार पाँव पड़ूंगा, लेकिन अगर ये लेडीज पैसा नहीं दे रही या डोकरा मेरे पैसा नहीं दे रहा, एक ही बार पाँव पड़ता था। तो पाँव किस लिए पड़ा जाता है, पैसा पाने के लिए। तो आपको याद रखना ये महिपत राव दिनकर जब क्या कर रहा था, प्रशासन कर रहा था, प्रथम सूबेदार था, तो इस समय शक्तियों का संकेंद्रण किस पे हाथ में था, आनंदीबाई के। प्रश्न पूछा हुआ है, याद रखना है। क्लियर जी? आगे बढ़े क्या, बीकाजी भोसला, इसको देखेंगे अगले प्रश्न में। क्लियर? <coughs> अगला प्रश्न, अगला प्रश्न क्या बोल रहा है, सूबा व्यवस्था में अंतिम सूबेदार निम्न में से कौन था? तो ये सूबा व्यवस्था कब से कब था भाई, 1787 से लेकर 1818 तक। क्लियर जी? अब देख रहे हैं विट्ठल राव दिनकर। ये जो विट्ठल राव दिनकर है ना, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। एक जन आदमी का नाम सुने थे अभी थोड़ी देर पहले, बिंबाजी भोसला। बिंबाजी भोसला क्या लेके आया था आपके लिए, सूबा सॉरी परगना पद्धति। तो ये है भाई परगना पद्धति का लागू करता, तो आपके ये याद रखना, ये प्रश्न आपको दस बार पूछा जाता है, भारी आईएमपी, मोस्ट आईएमपी। तो आपको याद रखना परगना पद्धति के लागू करता कौन है आपके लिए? विट्ठल राव दिनकर। अगर पूछेगा परगना, परगना पद्धति के सूत्राधार, तो सूत्राधार कौन है भाई आपके लिए? बिंबाजी भोसला। ये आइडिया दिया था बिंबाजी भोसला, लेकिन आपको अगर पूछेगा इंप्लीमेंट कौन किया था, क्रियान्वयन कौन किया था, तो वो किया है कौन? विट्ठल राव दिनकर। क्लियर जी? प्रश्न क्लियर होना चाहिए। अगर दस बार पूछेगा तो सात बार इसी क्वेश्चन को पूछता है कि परगना पद्धति लागू कौन किया था, परगना पद्धति का सूत्रधार कौन था। क्लियर जी? आपको याद रखना है केशव गोविंद, केशव भगवान को ही गोविंद बोलते हैं, और का से केशव, का से कोमल, मतलब याद रख लेना दो जन कोमल सर हैं करके। अगर आपको पूछ रहा है कि सूबा व्यवस्था में आठ जन सूबेदार थे, तो ये आठों सूबेदार में सर्वाधिक समय तक, तो आपको याद रखना सर्वाधिक समय तक मैं पढ़ा रहा हूं ना, मेरा वीडियो सबसे ज्यादा जाता है, तो अगर आपको पूछेगा सबसे ज्यादा टाइम तक, आधा घंटा, एक घंटा, दो घंटा, पांच घंटा लगातार पढ़ाने बोल दो, आराम से पढ़ा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो आपको याद रखना केशव गोविंद सर्वाधिक समय तक, सर्वाधिक समय तक <coughs> प्रशासन करने वाला सूबेदार। ये पूछा हुआ प्रश्न है भाई, पहला प्रश्न। दूसरा आपको याद रखना क्या कि का से केशव और का से याद रखना कोलब्रुक। तो ये आदमी का आपको बार बार पूछेगा कि कोलब्रुक नाम का यूरोपीय यात्री, तो एक यूरोपीय यात्री था भाई, यूरोप का आदमी था, अंग्रेज था, ठीक है जी। वो घूमने के लिए आया छत्तीसगढ़। तो जब छत्तीसगढ़ आया ये कोलब्रुक नाम का एक आदमी, तो वो किस प्रशासन में आया था? तो उस टाइम पे छत्तीसगढ़ का सूबेदार था कौन? केशव गोविंद। क्लियर जी? आपको प्रश्न ऐसे पूछता है। अगला याद रखना है यादव राव दिनकर, यही तो प्रश्न में पूछा था क्या अंतिम सूबेदार, तो आंसर हुआ आपके लिए कौन? यादव राव दिनकर। आपको याद रखना महिपत राव दिनकर प्रथम सूबेदार था क्या, तो आपको याद रखना प्रथम सूबेदार। क्लियर जी? आपके लिए शक्तियों का संकेंद्रण किसके हाथ में था? आनंदीबाई। तो आपको याद रखना आनंदीबाई, शक्तियों का संकेंद्रण। आप मेरे से पढ़ें, उसके बाद क्या करें, मैं आपको बोल रहा हूँ छत्तीसगढ़ का किसी पब्लिकेशन का कोई भी सॉल्व क्वेश्चन लो, अनसॉल्व क्वेश्चन लो, अगर मैं टॉपिक बना रहा हूँ तो आपसे बनेगा, आप लेकिन एकदम ईमानदारी से धीरे धीरे बनाते रहें। क्लियर जी? आगे बढ़े क्या? तो आपको याद रखना है महिपत राव दिनकर। आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं भाई अगले प्रश्न के लिए। <coughs> अगला प्रश्न क्या बोला, छत्तीसगढ़ के पहले डिप्टी कमिश्नर निम्न में से कौन सा है? तो क्या बोल रहा है भाई, डिप्टी कमिश्नर, तो आपको याद रखना है सी, तो आपको याद रखना है क्या, चार्ल्स, ये भी सी से चालू होगा क्या, तो आपको याद रखना है क्या, चार्ल्स सी इलियट, ये आदमी। अब इसको आपको थोड़ा स्टोरी जानना जरूरी है। देखिए सबसे पहले आपके लिए क्या था, 1741 से 1700 आपके लिए कब तक जी, अंठावन तक क्या था, प्रतिनिधि प्रशासन था। मतलब क्या थे, मराठा खुद यहाँ पे छत्तीसगढ़ में इंटरेस्ट नहीं थे, अपने प्रतिनिधि बैठा दिए थे कि तुम क्या करो मेरे लिए प्रशासन करो, मेरे चुपचाप पैसा लाख छोड़ दो। उसके बाद सत्रह सौ अंठावन से लेकर आपके पास सत्रह सौ सतासी तक क्या हुआ जी, प्रत्यक्ष प्रशासन हुआ। और ये प्रत्यक्ष प्रशासन कौन किया, बिंबाजी भोसला। क्लियर जी। उसके बाद आया कब, सत्रह सौ सतासी, सत्रह सौ सतासी से कब, अठारह सौ अठारह, इसको क्या बोला गया, सूबा प्रशासन। ठीक है जी। अब आएगा अठारह सौ अठारह सौ से लेकर 1830 तक, इसको क्या बोलेंगे थोड़ी देर बाद बताऊंगा, क्योंकि अगले प्रश्न में वो क्वेश्चन है, बताना है तो आपको बता देता हूं। इसको बोला जाता है क्या, अधीक्षक, अधीक्षक काल, ये अधीक्षक काल। क्लियर जी। उसके बाद याद रखना है 1830 से लेकर अठारह सौ चौवन, 1830 से लेकर अठारह सौ चौवन, इसी को बोला जा रहा है हमारे लिए क्या, <clears throat> जिलेदारी व्यवस्था, जिलेदारी व्यवस्था। अब देखिए प्रश्न में क्या पूछा था, ये इंपॉर्टेंट है। डिप्टी कमिश्नर मतलब ये अठारह सौ चौवन के बाद, इसके बाद बात कर रहा है जब अंग्रेज पूर्ण रूप से, आपको अगर पूछेगा ना पूर्ण रूप से अंग्रेज कब आए, ये भैया अठारह सौ चौवन के बाद अंग्रेज आए छत्तीसगढ़, मतलब छत्तीसगढ़ में सौ साल से ज्यादा उन लोग राज नहीं किए। आप देखोगे उन्नीस सौ सैंतालीस में तो हम लोग आजाद हो गए थे, तो लगभग इधर का कितना सौ साल धर लो, और यहाँ पे, यहाँ पे बारह साल धर लो, तो कितना हुआ, मुश्किल से सौ साल, सौ साल मुश्किल से रहे अंग्रेज लोग, वो छत्तीसगढ़िया है तो छत्तीसगढ़िया सबले बढ़िया। कमेंट में बोलिए भाई छत्तीसगढ़िया सबले बढ़िया। आगे बढ़िए क्या, तो आपको याद रखना है चार्ल्स इलियट, ये था हमारे लिए क्या, डिप्टी कमिश्नर। लगभग आपके लिए का अठारह सौ छप्पन, मतलब आपको अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होगी, उससे पहले इसको छत्तीसगढ़ के पहले डिप्टी कमिश्नर के रूप में नियुक्त किया गया। क्लियर जी। आगे बढ़े क्या, अगला चलना है हमको किसको, कृष्ण राव अरप्पा, गोपाल राव अरप्पा।
<coughs> इसी के ऊपर बेस्ड हमारे भारत में कहानी गाना चलता है। क्या कृष्ण मेरो है गोपाल मेरो है, गाना सुने हो ना, इन्हीं दोनों को देख के बनाया है। अब गाना जो गा रहा था हो सकता है वो भी CGPSC की तैयारी करा रहा होगा, या फिर हो सकता है महाराष्ट्र पीएससी की तैयारी करा होगा, नहीं निकला होगा, समझ गया भैया इसमें फायदा नहीं है, सीधा चुपचाप क्या बन जाओ, संत बन जाओ, भारी चढ़ावा चढ़ता है, काम भी नहीं करना है, एसी रूम में बैठना है और छप्पन भोग खाना है। ठीक है जी, आगे चलना है आपको क्या, कृष्ण ही क्या होता है आपके लिए, गोपाल। तो आपको क्या पढ़ रहे हो जी, देखो 1830 से लेकर अठारह सौ चौवन उसी को बोला गया कि आपके लिए जिलेदारी व्यवस्था। तो आपको ये पूछा जाता है कि जो जिलेदारी व्यवस्था है उसमें पहला जिलेदार कौन था, तो आपको याद रखना क्या, <laughs> प्रथम जिल्हे बोल रहा हूं ना, जिला नहीं बोल रहा हूं, जिल्हेदार। तो ये था भाई आपके लिए प्रथम जिल्हेदार। अगर आपको प्रश्न में पूछता है अंतिम जिल्हेदार, तो आपको याद रखना अंतिम जिल्हेदार आपके लिए कौन था, गोपाल राव अरप्पा। क्लियर जी, आपको याद रखना भवानी कालू, ये बेचारा कालू था, इसके साथ विकट अन्याय होता था। क्लियर जी, आपको याद रखना है कालू। इसको क्या किए, जब <coughs> हमारे यहाँ आठ सूबेदार हुए, बताया था कि नहीं, ये आठ सूबेदार कब हुए थे भाई आपके पास, सत्रह सौ सतासी से लेकर अठारह सौ अठारह तक सूबा प्रशासन चला था। उसी में केशव गोविंद सर्वाधिक समय तक रहा। तो सबसे कम अवधि पूछेगा, सबसे कम अवधि या आपको पूछेगा न्यूनतम, या तो आपको पूछेगा मिनिमम टेन्योर किसका था, या फिर सबसे कम कार्य अवधि किसका था, कालू। तो आपको याद रखना भैया ये कालू है करके इसको क्या कर दिए, सबसे कम टाइम दे दिए। ऐसे मत समझ रहे हैं भैया, अगर आप सांवले होगे या फिर आपका रंग कम होगा तो सर मेरे टारगेट कर रहे हैं। हाँ, मैं किसी को टारगेट नहीं करता भैया। क्लियर। हमारे आराध्य कौन, श्री कृष्ण जी थोड़े से सांवले थे, काले थे, घनश्याम बोला जाता है उनको। क्लियर जी। तब वो पूजनीय है तो आप भी पूजनीय होगे, लेकिन पूजनीय बनने के लिए आपको कार्य करना पड़ता है। ये जो चेहरा होता है, अगर मेरा चेहरा ऐसी दिख रहा है, अच्छा काम धाम नहीं करूं, घर वाले खुद ही नहीं बोलेंगे क्या, तोर से अच्छा तो बाजू वाला है, कम से कम आठवीं पढ़े दसवीं पढ़े, कमा तो लाते। तो भैया योग्यता से आदमी का पूजा किया जाता है, सकल सूरत देख के किसी की पूजा नहीं होता। आगे बढ़े क्या जी, आगे चलना है हमको अगले प्रश्न के लिए। अगला प्रश्न हमको याद रखना है क्या, रतनपुर से रायपुर राजधानी परिवर्तन किसने करवाया? ये प्रश्न आपको बार बार पूछता है, आपके जनरल नॉलेज के लिए भी बिकट जरूरी है कि आपको जान पाए। ठीक है जी। <coughs> अब देखिए, इससे पहले बताया हूं, ये आप पढ़ रहे हो अट्ठारह सौ अट्ठारह से लेकर अट्ठारह सौ तीस, इसी को बोला जाता है अधीक्षक काल। आप ये मेरे कमेंट करके बताइए, अगर आपको इतिहास का ज्ञान होगा कि तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध कब हुआ था। तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध हुआ था जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, सीताबर्डी युद्ध। वो सीताबर्डी युद्ध कब हुआ था? वो सीताबर्डी युद्ध में क्या हुआ था, मराठा हार गए।
मराठा हारे। चूंकि छत्तीसगढ़ किनका है भाई? मराठाओं का। और जब मराठा खुद अंग्रेज से हार गए तो छत्तीसगढ़ भी अब किसके कंट्रोल में आ गया? ब्रिटिश कंट्रोल। तो आपको प्रश्न ये पूछा जाता है कि पहली बार जो छत्तीसगढ़ है अंग्रेजों के कंट्रोल में कब आया, या अंग्रेजी प्रशासन छत्तीसगढ़ में पहली बार कब चालू हुआ था? अठारह सौ अठारह से लेकर 1830। ये तो अठारह सौ चौवन के बाद अगर जाओगे ना उन्नीस सौ सैंतालीस तक तो दूसरी बार था, पहली बार है आपके लिए 1818 से 1830 तक। क्लियर? आगे बढ़े क्या जी? तो आपको बढ़ना है क्या, रतनपुर से <clears throat> राजधानी परिवर्तन कौन कराता है? देखिए 1818 से, ध्यान से पढ़िए भाई, बहुत एकदम धीरे धीरे पढ़ा रहा हूं ताकि आपको चीजें क्लियर हो। 1818 से 1830 को बोला जाता है क्या? अधीक्षक काल। तो ये अधीक्षक जो काल है इसी में क्या हुआ, छत्तीसगढ़ पे जो अंग्रेज आते थे, अब अंग्रेज में तो कोई डायरेक्ट अंग्रेज आके प्रशासन नहीं कर रहा है क्योंकि महारानी विक्टोरिया तो ऊपर में बैठी हुई है। आप देखें ना, अंग्रेजी जो शासक होते थे, शासिका होते थे, ऊपर में रहते थे, उनको क्राउन बोला जाता था ना, वहां से प्रशासन हो रहा है और अपने चेला चपाटी लोग को भेज देते थे, जा भाई तू प्रशासन कर करके। तो यहाँ पे जो प्रशासनिक अधिकारी होता था, क्या बोला मैं आपको, प्रशासनिक अधिकारी जो प्रशासन करता था उसी को बोला जाता था उस टाइम पे क्या, अधीक्षक, अधीक्षक, अधीक्षक। ठीक है जी, लिखने में कई बार इधर उधर हो जाता है, ठीक है। तो आपको याद रखना अधीक्षक, ये लिखा है क्राफर्ड, ये क्राफर्ड क्या था, अंतिम अधीक्षक था भाई, अंतिम अधीक्षक। तो अगर आपको पूछेगा कि वह कौन सा अधीक्षक था जिन्होंने मराठाओं को प्रशासन का क्या किया जी, हस्तांतरण, हस्तांतरण किया करके, तो आपको याद रखना है क्या, क्राफर्ड जो है मराठाओं का प्रशासन को क्या करता है, हैंडओवर करता है। देखिए आप देख रहे हो कि 1830 से सॉरी 1800, 1800, 1830 तक कौन थे, यहाँ अंग्रेज बैठे हुए हैं। फिर यहाँ फिर किया आपके लिए क्या आया, जिलेदारी व्यवस्था। तब जिलेदारी व्यवस्था आएगा पुनः भोसला प्रशासन बोलते हैं इसी को, मतलब मराठा फिर से आ गए। तो ये 1830 तक जो अंतिम अधीक्षक था वही अंतिम अधीक्षक आपके लिए कौन था जी, आपको याद रखना है कौन, क्राफर्ड। तो ये प्रश्न आपको पूछा जाता है, मराठाओं को आपका क्या, आपके प्रशासन को, एडमिनिस्ट्रेशन को हैंडओवर करने वाला आदमी का नाम कौन है, क्राफर्ड। ये प्रश्न आपको पूछता है, आपको याद रखना है अगेन न्यू, तो आपको ये न्यू वर्ड बस याद होना चाहिए, न्यू। इसके दिमाग में था कि अपन कुछ नया करेंगे, हो सकता है कोका कोला पीता होगा, थम्सअप कर रहा, खुद तूफानी करते हैं करके। ये आदमी आया, आए बाएं तूफानी किया, वहां से सीख साख के आया था, इसको घुड़सवारी विकट शौक था। यही वो आदमी है, वो क्या किया, रतनपुर, रतनपुर राजधानी कब बना था भाई, पिछले वीडियो में आपको बताया था। मेरे एक सन भी बताना और कौन सा राजा क्या किया था, उसको राजधानी बनाया था छत्तीसगढ़ का, उसको भी बताना। अब ये क्या था, एक हजार चा-, पैंतालीस से लेकर एक हजार पचास, पाँच, पाँच साल तो आपको <coughs> रतनपुर बनने में टाइम लग गया। जब रतनपुर बना उसके बाद एक जन आदमी था, आपको बताया था मैं, आप मेरे कमेंट करके बताइए कि वो कौन सा कलचुरी शासक था जिसने रतनपुर को छत्तीसगढ़ की पहली राजधानी बनाया। अब ये लोग कहाँ बैठ रहे हैं, रायपुर में बैठ रहे हैं। कब? अब ये 1818 में एक जन आदमी आया, नाम क्या था उसका, एगेन्यू। यही एगेन्यू क्या किया, रतनपुर से रायपुर को क्या बना दिया, राजधानी। मतलब जब आपका राज्य निर्माण हुआ कब, 2000 में, 1 नवंबर जब 2000 को आपका क्या हुआ, राज्य निर्माण हुआ, तो उस टाइम में जो रायपुर को हम लोग क्या किए, छत्तीसगढ़ की राजधानी बनाए ना, तो उससे पहले भी ये छत्तीसगढ़ की राजधानी थी। कब से, 1818 से। क्लियर जी, आपको जानने की बहुत सारी चीजें हैं। तो आप छत्तीसगढ़ पीएससी की तैयारी कर रहे हैं, छत्तीसगढ़ व्यापम का तैयारी कर रहे हैं, ये मत समझ <coughs> कि सर हम लोग अगर पढ़ रहे हैं तो हमारा तो कुछ जीवन में विकास नहीं हो रहा है। अब समझिए चीज़ों के जीवन में विकास होता कैसे। मान लो आप ब्रश घसते, आप बोलोगे सर ब्रश घसने से हमको क्या होता है, मत घसो, ठीक, 6 महीना मत घसो ब्रश को, फिर देखना दांत का क्या होगा, मुंह क्या हाल होगा, डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा। तो आप अपने सफाई कर रहे हो, मतलब आपका खुद का भी तो पर्सन, प-, क्या हो रहा है, परिष्करण हो रहा है, आपका भी तो डेवलपमेंट हो रहा है। तो ऐसे सोचोगे सर पढ़ने से क्या हो पा रहा है, भैया आपको देखने का, जीवन को जीने का, आपके जीवन का स्तर हर एक चीज डेवलप होता है, लेकिन हमको पता थोड़ा ना रहता। आज से पहले हम छः, छः महीने साल भर पहले जिन आदमी लोग के साथ बैठ के बकवास करते थे, आप cgpsc या छत्तीसगढ़ व्यापम का ईमानदारी से तैयारी करोगे, अब आप वो एक साल पहले जिन आदमी लोग के साथ बैठते थे ना, आपको बैठने का मन नहीं लगेगा। क्यों? आपके बाजू में बैठने वाला आदमी कोई डिप्टी कलेक्टर बन गया, कोई डीएसपी बन गया, कोई नायब तहसीलदार बन गया, और आप वहीं के वही उसी ठेले के ठेले में, अच्छा लगेगा क्या? नहीं लगता ना भाई। तो आप ईमानदारी से पढ़ते रहिए, क्योंकि पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा इंडिया। क्लियर जी? तो पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। आगे चलते हैं एगेन्यू। तो ये जो एगेन्यू है वो एक हजार, सॉरी, ये एगेन्यू क्या किया, रतनपुर से रायपुर आपके लिए क्या किया, राजधानी परिवर्तन कराया। <coughs> ये प्रश्न आपको बार बार पूछा जाता है। और यही वो आदमी था जो आपके लिए परगना, तो परगना पद्धति का आपके लिए लागू करता कौन था?
आप कमेंट करके बताइए, अभी जो बताया हूं थोड़ी देर पहले विट्ठल राव दिनकर, वही आपके लिए क्या किया था जी, परगना पद्धति को लाया था। तो वो लाया था कितना, 27। वो 27 से आदमी सीमित कर देता है कितने, 8 में। तो अगर आपको पूछेगा इन फ्यूचर, अभी तक तो ये प्रश्न नहीं पूछा है कि परगना जो 27 ठोक था उसको 8 परगनों में कौन सा व्यक्ति सीमित करता है, आपको एक अधीक्षक का नाम याद रखना है क्या, एगेन्यू। आपको याद रखना है एडमंड। मैं इस एडमंड को याद रखता हूं जैसे होता है क्या, डायमंड। डायमंड मतलब क्या होता है, हीरा। <coughs> स्टोरी समझे, जैसे हमारे रायपुर के हर कोई दुर्गा के हुई, अगर नवरात्रि आया मतलब एक जगह जाना है, फेवरेट जगह है सबका, कौन सा जगह है भाई कमेंट करके बताइए, डोंगरगढ़। अब मान लो समझो जैसे मैं अंगूठी पहना हूं, आप अंगूठी पहने हो, डायमंड का अंगूठी या आप बड़ा अंगूठी दूर से दिख रहा है, मतलब अगर पूरा ट्रेन जा रहा है, पूरा कुलूप अंधियारा है, उसमें भी अलग से चमक के दिख रहा है, आप मतलब निपटने वाले हो या आप धर लो अपने दिमाग में। कोई आदमी आया आपका पूरा उंगली हाथ काट के ले गया, खत्म। आपको याद रखना ये आदमी जो एडमंड था यही आपके लिए क्या था, प्रथम अधीक्षक। तो आपको ये पहली प्रश्न पूछेगा कि छत्तीसगढ़ का प्रथम अधीक्षक कौन था, आपको याद रखना है कौन, एडमंड। आपको याद रखना है डायमंड। इसी के टाइम पे डोंगरगढ़ विद्रोह हुआ था, तो आपको याद रखना डोंगरगढ़ विद्रोह हुआ, ये आदमी डोंगरगढ़ विद्रोह को दमन कर दिया, दबा दिया। लेकिन टेंशन में आ गया आइला, मैं तो अभी छत्तीसगढ़ आया हूं और यहाँ के लोग इतने ऐसे हैं कि क्या कर देते हैं, विरोध कर देते हैं, आदमी हार्ट अटैक में निपट लेता है। आदमी का नाम याद रखना है क्या, एडमंड, प्रथम अधीक्षक, याद रखना है डोंगरगढ़ विद्रोह। ये प्रश्न पूछा हुआ है, ये प्रश्न पूछा हुआ है, आपको या, <coughs> याद रखना सैंडिस। ये जो सैंडिस है ना, ये बहुत, जैसे सैंडल होता है ना, सैंडल खाने के बाद आदमी का दिमाग काम करना चालू कर देता है ना, बिल्कुल ये ऐसी आदमी था। <coughs> कौन, सैंडिस। सैंडिस एक नया दिमाग लेके आया कि छत्तीसगढ़ में जितने बेकार जमीन पड़े थे, मतलब जिसको हम लोग छत्तीसगढ़ी में क्या बोलते हैं, परिया। हाँ, ये पापा परी वाला परिया नहीं है, परिया मतलब जिसमें कुछ नहीं उगता, बंजर जमीन या फिर जिसमें हम लोग इस्तेमाल नहीं करते, तो ऐसे जमीन को बोला जाता है परिया। तो जो परिया जमीन है ना, ये सोचा उसमें इंडस्ट्री लग सकता है, उसमें ऑफिस लग सकता है, तो ये आदमी क्या किया, इसको रेंट में देना चालू किया, इसको लीज में देना चालू किया। इसी व्यवस्था को बोला क्या, तालुका व्यवस्था, या फिर इसी को बोलता है क्या, ताहुदारी व्यवस्था।
ताहुतदारी व्यवस्था। तो आपको अगर ये प्रश्न पूछा जाएगा कि ताहुतदारी व्यवस्था या तालुका व्यवस्था का जनक या प्रारंभकर्ता कौन है, आपको याद रखना कौन, सैंडिस। लेकिन कहाँ, छत्तीसगढ़ में, भारत में और विश्व में नहीं बोल रहा, छत्तीसगढ़ में अगर बोलेगा कि तालुका व्यवस्था का लागू करता कौन था, इसको कौन लाया था, आपको याद रखना है कौन, सैंडिस। क्लियर जी, आपके लिए क्लियर। यहां तक आगे बढ़े क्या, अगला प्रश्न, अगला प्रश्न में बढ़ रहे हैं क्या अपन, <clears throat> छत्तीसगढ़ के प्रथम शहीद का दर्जा किसे प्राप्त है। यहां से फिर चार चार ऑप्शन देखोगे, फिर दस ठोक प्रश्न बनेगा। देखिए भाई, सबसे पहले तो आपको याद रखना भाई वीर नारायण सिंह शहीद। शहीद कौन आदमी हो सकता है भाई, जो वीर हो, तो आपको याद रखना वीर, आपको याद रखना शहीद। छत्तीसगढ़ के पहले शहीद का दर्जा प्राप्त है हमारे यहाँ के एक व्यक्तित्व, एक पर्सनालिटी जिसका नाम क्या है, वीर नारायण सिंह। अब ये वीर नारायण सिंह के बारे में आपको जानना बहुत जरूरी है कि ये कौन से जनजाति के हैं, पेपर में आपको बार बार पूछता है भाई। ये थे कौन से, बिंझवार जनजाति के, बिंझवार जनजाति। <clears throat> आप मेरे को एक चीज बताइए, अगर ये रहते थे तो रहते कहाँ पे थे आपके लिए, बलौदा बाजार जिला। बलौदा बाजार जिला के अंदर एक विकास खंड आता है। अगर बलौदा बाजार के हो तो मेरे को बताइए कि इसका जो गांव था भाई, एक जमींदारी क्षेत्र के क्या थे, जमींदार थे, ठीक है जी, एक जमींदार थे। तो इनका जमींदारी का क्षेत्र का नाम बताइए और जिला में कौन से विकास खंड में थे ये बताइए। क्लियर जी, मैं चाहता हूं आप पोस्ट करें, पोस्ट करके बताइए। क्लियर जी, तो ये क्या था, ये जो आपके लिए क्या एक जगह था, एक जमींदारी क्षेत्र था, इसका नाम क्या था, सोना खान। तो आपको याद रखना छत्तीसगढ़ में एक जगह से सोना निकाला जाता है, एक आपके लिए क्या है, खनिज अयस्क का स्थल है, नाम क्या है, सोना खान। यहाँ सोना आपके लिए मिलता है भाई। तो ये जो सोना खान था ये आपके लिए बलौदा बाजार जिला में पड़ता है, तो वहीं के जमींदार थे, और ऐसे जमींदार थे ताबड़तोड़, मतलब जो अंग्रेजों को टैक्स नहीं देते थे और अंग्रेज भी इनसे परेशान रहते थे। क्लियर जी, आपको याद रखना वीर नारायण सिंह। इसी के टाइम में अठारह सौ छप्पन में क्या पड़ता है, सूखा, आए बाएं सूखा पड़ा। अब ये क्या किया, इसी के यहाँ एक व्यापारी था, व्यापारी आदमी का नाम याद रखना है माखन। तो माखन व्यापारी के पास गया, इसके पास आए बा पैसा। जैसे पहली का पिक्चर में देखे होगे, नाटक में, सीरियल में देखोगे आप बड़ बड़ पेट वाले आदमी, उन्हीं लोग को व्यापारी बोला जाता था। ये इसके पास पूरा था। अब ये बोला इसके जो जमींदार था भाई और इसके पूरे जितने जनता था इसके पास आए, और जनता के इसके पास क्या कर रही, मांग कर रही कि हमारे पास खाने के लिए कुछ नहीं है, हमको कुछ चाहिए। अब ये कहाँ इसी व्यापारी के पास गया अब बोल रहा है भैया कि हमको कर्जा बोड़ी में कैसे भी करके पैसा दे दो, हम क्या होगा अगले साल हमारा अच्छा फसल होगा, हम तुमको पैसा वापस कर देंगे, धान वापस कर देंगे। माना च नहीं है आदमी।
ये माखन व्यापारी जैसे अपने घर के लिए निकला, ये थे कौन हम हमारे वीर नारायण सिंह। वीर नारायण सिंह अपने साथियों के साथ क्या किए, इसके गोदाम में कूद दिए और लगभग चौदह सौ बोरी क्या धान को निपटा दिए। अगले दिन ये माखन व्यापारी आया और देखा पूरा गोदाम खाली। घर से अपने क्या बोलते दुकान से बाहर निकल रहे, कल जिन लड़का लोग का पेट एकदम चेपटे चेपटे दिख रहा था, वही लड़का लोग का पेट आज इतना बड़ा बड़ा दिख रहा है। समझ गया कि दाल में कुछ काला है या उड़ीददार है करके, उड़ीददार करिया रहता है ना भाई, ये समझ गया दाल में कुछ ना कुछ काला है करके। तब एक जन आदमी था कौन, देवरी। देवरी का एक जन आदमी था कौन, महाराज साय। ये जो महाराज साय है ना, ये बता देता है किसको, माखन व्यापारी को। मैं देखा हूं किसको, वीर नारायण को क्या करते हुए, डकैती करते हुए। ये आदमी जो माखन है तुरंत एफआईआर करवाएगा। अब जब ये एफआईआर कराएगा तो इस टाइम में आप अगर मेकाहारा आए होगे रायपुर में, तो मेकाहारा जस्ट सामने में देखोगे क्या आपके लिए सेंट्रल जेल। उसी जेल में एक जन आदमी ही रहता है कौन, कैप्टन स्मिथ। तो आपको याद रखना कैप्टन जो स्मिथ रहता है इसको मिल जाता है बहाना। और ये ऑलरेडी अंग्रेज लोग चिढ़ते हैं किससे, ये पूरा सोना खान जमींदारी क्षेत्र से। और वहां का जमींदारी है कौन, जमींदार हमारे लिए कौन है, वीर नारायण सिंह। ये जो वीर नारायण सिंह है इसके लिए भयंकर गुस्सा आता है। ये आदमी इसको जाता है वो पकड़ के लेके आ जाता है, वो आदमी वहां से भी फरार। उसके बाद वो राज टाकीज के पीछे आप लोग साहू जलेबी देखे, उसी साहू जलेबी में बैठ के आराम से जलेबी खाते रहता है और ऑर्डर करता है समोसा। भाई दो ठो समोसा लगावे साथ में जलेबी और एक ठो चाय भी। ओकर बाद अगर कुछ होई तो श्रद्धा भक्ति में जेला मैं नहीं बोल सका वीडियो चलात करके। अब वो क्या होता है, ऑर्डर करता है, इधर से पूरा पुलिस का टुकड़ी ऐसे गोल से घेर लिया, तुरंत आदमी फिर फरार वहां से। ये तुरंत जाता है कहाँ पे, अपने जमींदारी क्षेत्र के ऊपर सोना खान पे। और सोना खान में जाने के बाद एक दो दिसंबर को ये जो बिंझवार जनजाति के लोग थे उनके ऊपर क्या किया गया, एकदम बहुत सारा निर्दयी रूप से क्या किया गया जी, आपके लिए गोली बंदूक चलाए गए, आदमी आत्मसमर्पण कर देता है। और दस दिसंबर अठारह सौ सत्तावन को इसको फांसी दे देते हैं। अब फांसी कहाँ देते हैं, रवि भवन के पास, जो रवि भवन है ना आपका रायपुर का, उसी को बोलते हैं क्या, जय स्तंभ चौक। जय स्तंभ चौक, ये जो जय स्तंभ चौक है जहां पे शहीद स्मारक है, वहीं पे इसको सब जनता के सामने क्या दे देते हैं, फांसी दे देते हैं। अब आपके पास ये कार्यक्रम चालू हुआ था अठारह सौ छप्पन का, अठारह सौ सत्तावन आ गया है और अठारह सौ सत्तावन को बोला जाता है देश का पहला स्वतंत्रता संग्राम। चूंकि अठारह के बाद जितने लोग क्या हुए हैं, मरे हैं अपने देश के लिए, अपने प्राणों का न्यौछावर किए हैं, उनको बोला जाता है शहीद। इसीलिए आपके लिए प्रश्न में था क्या, शहीद। क्लियर जी? तो आपको याद रखना है 10 दिसंबर अठारह इनको फांसी दिया गया कहाँ, जैन स्तंभ चौक रायपुर में। ये है भाई छत्तीसगढ़ के पहले शहीद। आपको याद रखना है 10 दिसंबर, प्रत्येक वर्ष 10 दिसंबर को आपको कहाँ, सोना खान पे आपके लिए क्या होता है, इनके नाम पे वीर नारायण सिंह। आपको याद रखना है क्या, वीर नारायण सिंह लोक कला महोत्सव, लोक कला महोत्सव का आयोजन करता है राज्य सरकार, इनके किसमें जी, याद में, इनके प्रतिष्ठा में, इनके सम्मान में। क्लियर जी? याद रखना गेंद सिंह, गेंद सिंह से भी आपको प्रश्न पूछता है, ये है भाई बस्तर के, आपको याद रखना है क्या, बस्तर के पहले शहीद। ये भी एक जमींदार थे, इनको बोला जाता था क्या, भूमिया राजा। तो आपको याद रखना है भूमिया राजा किनको बोलते थे, अगर पेपर में पूछे तो आपको याद रखना गेंद सिंह। ये जो गेंद सिंह थे, ये अब इसका कांड सुनो, इसका डेट पूछता है भाई गेंद सिंह का। ये जो गेंद सिंह थे, आपको डेट याद रखना है 20 जनवरी 1825, ये इनको फांसी दे दिया गया था इनके महल के सामने। तो ये प्रश्न पूछता है कि जो बस्तर के पहले शहीद माने जाते हैं, बस्तर के पहले शहीद का दर्जा प्राप्त है भाई इनको, किन को, गेंद सिंह को। गेंद सिंह ये क्या किए थे, अभी आप पढ़े हो कि 1800 1800 लेकर 1830 तक अधीक्षक काल आ गया था क्या, अंग्रेज आ गए थे क्या, अंग्रेज आएंगे फ्री में चाय पिलाएंगे, उसके बाद तो जानते हैं व्यापारी लोग आपका क्या दुर्गति करते हैं करके। तब ये क्या किए, जो आपका कांकेर का, आपका नारायणपुर का क्षेत्र है, आपका परलकोट आता कहाँ है, परलकोट विद्रोह हुआ था क्या, तो परलकोट विद्रोह हुआ, वहीं पे जो अबुझमाड़िया जनजाति रहता था, अबुझमाड़िया जनजाति के ऊपर क्या हो रहा था जी, शोषण हो रहा था। उसी शोषण के मुक्ति के लिए इन्होंने क्या किया, आवाज उठाया। तब इनको इनके ही महल के सामने क्या दे दिए, फांसी दे दिए। डेट इंपॉर्टेंट है 20 जनवरी 1825, इसीलिए इनको बोला जाता है क्या, बस्तर के पहले शहीद। आदमी का नाम याद रखना है क्या, गेंद सिंह। आपको याद रखना है कौन, महाराज साहब। महाराज साहब के बारे में बताया था क्या, देवरी वाले, तो आपको याद रखना है महाराज साहब <clears throat> Surendra Sai. यहां से आपको प्रश्न पूछेगा कि अठारह के क्रांति का, अठारह के क्रांति का अंतिम शहीद। तो आपको याद रखना है भाई अठारह के क्रांति का अंतिम शहीद है कौन हमारे लिए? सुरेंद्र साय। और ये अठारह में क्या हुए थे? गिरफ्तार हुए थे। अठारह में इनकी जेल में ही मृत्यु हो जाती है। तो अठारह चौरासी में क्या हुए? शहीद हुए। तो आपको याद रखना छत्तीसगढ़ में अठारह के क्रांति के अंतिम शहीद, नाम क्या है उनका? सुरेंद्र साय। क्लियर जी? आपको याद रखना अगर आपको पूछा जाएगा ये जो महाराज साय है, महाराज साय की मृत्यु कौन किया था, इनको मारे कौन थे, तो यही सुरेंद्र साय। इनको बोला जाता है क्या? संबलपुर विद्रोह। संबलपुर विद्रोह। तो आपको अगर पूछा जाएगा संबलपुर विद्रोह के आपके कौन, क्या बोलते हैं, प्रणेता कौन थे, इसके नेतृत्वकर्ता कौन थे, आपको याद रखना कौन? सुरेंद्र साय। आपको याद रखना गोविंद साय। क्लियर जी? तो आपके लिए ये चीजों को मैं डील कर चुका था। चलते हैं हमारे अगले प्रश्न के लिए। अगला प्रश्न हमारा क्या है? <clears throat> अठारह सौ सॉरी अठारह सौ अंठावन के रायपुर सैनिक विद्रोह के प्रणेता हनुमान सिंह ने किसकी हत्या किया और फरार हो गए? चार्ल्स सी इलियट हमारे लिए क्या थे? प्रथम डिप्टी कमिश्नर थे, ये तो डील कर चुके हैं। कैप्टन स्मिथ, इसी के सामने क्या हुआ था? एफआईआर हुआ था, किसका? वीर नारायण सिंह जी का। तो आपको तो ये भी याद है वीर नारायण सिंह जी का। क्लियर जी? आपको याद रखना मेजर सीडवेल, ये जो सीडवेल है वो स्लीप वेल में स्लीप कर रहा था और ये क्या हुआ, इनका हाथ स्लिप हुआ, किन का? आपके लिए हनुमान सिंह का। हाथ में धरे थे क्या पिस्तौल, रटाक में ले मारे, आदमी टपाक ले निकल गया। आपको याद रखना हनुमान सिंह, हनुमान सिंह थे। आपको यहां से दो प्रश्न पूछेगा कि ये जो हनुमान सिंह थे ये कौन से पद में थे, तो आपको याद रखना है क्या, मैगजीन, मैगजीन ए लश्कर, ये मैगजीन ए लश्कर के पोस्ट में थे। अगर पूछेंगे, जैसे आपके भाई लोग अगर कोई होंगे, जैसे मेरा बड़ा भाई है भाई, वो बीएसएफ में है, तो उन लोग का एक बटालियन होता है, तो आपको पूछेगा कि ये कौन से बटालियन में है, तो आपको याद रखना मैगजीन ए लश्कर बटालियन थ्री, बटालियन थ्री में थे। <coughs> ये गए और अपने दोस्तों के साथ, इससे पहले वीर नारायण सिंह जी को क्या दे दिया गया था? फांसी। फांसी कब मिला था आपको? 10 दिसंबर अठारह को। ये उससे खौफ खाए हुए थे और क्या कि ये 18 जनवरी, डेट आपके लिए इंपॉर्टेंट है, पूछा हुआ प्रश्न है भाई, 18 जनवरी आपके लिए कब? अठारह अंठावन गिन के 20-25 दिन बाद क्या किए, ये मेजर सिडवेल को गुस्सा गुस्सा मार दिए ये इसी को भैया। अब एक जन आदमी था कौन आपके पास, मंगल पांडे, इसी के उसके तर्ज पे इनको क्या बोला जाता है, छत्तीसगढ़ का मंगल पांडे। तो ऐसे प्रश्न तो आपको पूछता है, तो आपको पता है, तो आपको याद रखना छत्तीसगढ़ का मंगल पांडे, हनुमान सिंह बटालियन थ्री, आपके लिए याद रखना क्या, मैगजीने लश्कर, ये रायपुर में सैनिक थे भाई, तो आपको याद रखना रायपुर में सैनिक थे और रायपुर में ही पदस्थ आपके लिए एक अंग्रेज अधिकारी था कौन, मेजर सिडवेल। ये सिडवेल को सीधा स्लिप कर देता है, इसको एक गोली मारता है, इसका एटीएम कार्ड कट जाता है ऊपर का, तो बिन टिकट के कहाँ चल देता है ऊपर। आपको याद रखना मेजर यूरोज, ये यूरोज कौन था भाई ये बताइए मेरे कमेंट सेक्शन में। आप अठारह सौ सत्तावन के क्रांति में अगर इतिहास पढ़े हैं तो आप ये बताइए झांसी के, कानपुर के और ग्वालियर के दमनकर्ता कौन कौन है, उसमें एक दमन करता है कौन आपके लिए, ह्यूरोज। और ये आपके लिए जो झांसी की रानी थी उसके लिए कौन सी स्टेटमेंट को पास की थे, वो स्टेटमेंट अगर लिख पाए तो मेरे कमेंट सेक्शन में बताए। पूछता है छत्तीसगढ़। आगे बढ़े क्या, तो आपको चलना है अगला, तो आपके लिए आंसर हो गया कौन सा, सी। अगला प्रश्न के लिए चले भाई, अगला प्रश्न हमारा पूछ रहा है राज्य में पहले पत्रिका का दर्जा निम्न में से किस पत्रिका को प्राप्त है। पहले लिखा है प्रजाहितैषी। आपको चार डिफरेंट पहले प्रश्न यही बने। पहला प्रश्न ये पूछता है <clears throat> किसका अगर संपादन हुआ है, अगर इनका पब्लिकेशन हुआ है तो पब्लिकेशन का प्लेस पूछेगा, स्थान पूछेगा कि कहाँ से इनका संपादन हुआ है, पब्लिकेशन हुआ है। तो आपको याद रखना प्रजाहितैषी, ये प्रजाहितैषी कहाँ से, राजनांदगांव से पब्लिश हुआ था भाई, संपादक हुआ था, संपादन हुआ था इसका। दूसरा याद रखना छत्तीसगढ़ मित्र, आप अगर बिलासपुर के निवासी हो तो आपको याद रखना पेंड्रा, पेंड्रा से इनका संपादन हुआ था। आपको याद रखना सरस्वती पत्रिका, ये भी कहाँ से हुआ था, राजनांदगांव से। क्लियर जी। <clears throat> आपको याद रखना हिंद केसरी, यहां से भी प्रश्न पूछा जाता है, ये कहां से हुआ था, नागपुर। पहले तो चार प्रश्न ये हो गए, अगले चार प्रश्न और बनेंगे आपको। अगला चार प्रश्न ये पूछ रहा है प्रजा हितैषी, <clears throat> एक होता है राजा, दूसरा होता है प्रजा, लेकिन प्रजा के बारे में कभी राजा सोचता नहीं। आप देख रहे हो सरकार, महंगाई बढ़ बड़ी बढ़ रहा है, आपको कुछ फर्क पड़ता है क्या? कोरोना से कुछ हुआ आपको कुछ फर्क पड़ा क्या? बिल्कुल वैसी बात है। तो वो बोल रहा है प्रजा, आपको वो याद रखना है क्या, प्रजा, प्रजा के हित के बारे में कौन सोचेगा, भगवान। और जब सोचोगे तो कहाँ सोचते हो, दिमाग से, दिमाग मतलब सिर से। तो आपको याद रखना क्या, भगवान दास सिरोठिया।
तो आपको याद रखना है भाई भगवान दास सिरोठिया, ये है आपके लिए कौन, प्रजा हितैषी के क्या संपादक। अगला याद रखना छत्तीसगढ़ मित्र, ये छत्तीसगढ़ मित्र कौन लिखे हैं भाई, कौन संपादन किए हैं, माधव राव सप्रे। आपके लिए सप्रे इंपॉर्टेंट है, सप्रे के उल्टा कर दो, ये क्या हो गया आपके लिए प्रेस। तो आपको याद रखना प्रेस छत्तीसगढ़ का पहला पत्रिका माना जाता है भाई, छत्तीसगढ़ का पहला पत्रिका का दर्जा प्राप्त है। तो ये प्रश्न आपको पूछता है बार बार कि छत्तीसगढ़ का पहला पत्रिका कौन है। अगर ये छत्तीसगढ़ का पहला पत्रिका है तो इनको बोला जाता है छत्तीसगढ़ में पत्रकारिता के जनक। तो आपको याद रखना छत्तीसगढ़ में पत्रकारिता के जनक माने जाते हैं कौन हमारे लिए, माधव राव सप्रे। अब आपके दिमाग में ये आ रहा होगा कि सर अगर ये दूसरे नंबर पे, अच्छा आपको मैं एक चीज और बता देता हूँ, ये कब कब आया था। ये आया था 1889 में, ये आया था 1900 में, ये भी आया था आपके लिए 1900 में, और ये आया था लगभग 1907 में। अब आपके दिमाग में ये चलेगा कि सर अगर ये 1900 में आया था और ये 1889 में आया था <clears throat> तो इसको पहला आपके लिए पत्रिका का दर्जा कैसे प्राप्त है, वो ऐसे प्राप्त। प्रजा हितैषी आया, राजनांदगांव तक वो सीमित रह गया। मतलब कोई चीजें जैसे आप बुक लिखते हो और बुक को मार्केट में लाते हो लेकिन वो बुक बेचाएगा नहीं, जानोगे कैसे ये बुक आया था करके। सेम टू सेम ये है, प्रजा हितैषी लिखा तो गया लेकिन इसका जो प्रचार है, इसका जो प्रसार है, इसकी जो ख्याति है वो बहुत आगे नहीं बढ़ पाई। तो हम हमारे लिए क्या छत्तीसगढ़ मित्र, जब छत्तीसगढ़ मित्र को माधवराव सप्रे के द्वारा आपका बिलासपुर, पहले बिलासपुर में आता था ना पेंड्रा, अभी हो गया पेंड्रा लोरमी, सॉरी पेंड्रा <clears throat> गौरेला पेंड्रा मरवाही का, तो ये पेंड्रा में आता है भाई। तब ये जब लिखे ना तो इसका जो वो था क्षेत्र था वो लगभग छत्तीसगढ़ में रहा और छत्तीसगढ़ के बाहर भी रहा, इसीलिए इसको क्या बोला जाता है, छत्तीसगढ़ का पहला पत्रिका। प्रश्न वो भी पूछा हुआ है, कौन संपादन किया है ये भी पूछा हुआ है, छत्तीसगढ़ में पत्रकारिता के जनक किसको बोलते हैं ये भी पूछा हुआ है, सब प्रश्न पूछे हुए हैं। तो आपको ऐसे तैयार करना है। अगला याद रखना सरस्वती पत्रिका, आपको ये सब भी पूछता है लेकिन वो पूछेगा किस में, पीएससी में, वो पूछेगा आपको व्यापम में। आप कुछ भी पढ़ो, अगर टॉपिक वाइज पढ़ रहे हो तो आपसे प्रश्न बनेगा। अगला याद रखना है आपको क्या, राजनांदगांव। <coughs> आपको याद रखना है क्या, राजनांदगांव। तो ये सरस्वती पत्रिका, तो मैं इसको पी से याद रख लिया हूं भाई, ठीक है। आपको याद रख लेना मित्र, मित्र मतलब कौन रहता है, प्रेस हमारा मित्र है क्या, तो प्रेस को उल्टा कर देना, क्या आएगा सप्रे। तो आपको याद रखना है क्या, माधवराव सप्रे। मैं इसको याद रख लिया हूँ सरस्वती पत्रिका, तो पी से याद रख लिया हूँ क्या इधर पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी। तो आपको याद रखना है क्या, पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी। क्लियर जी? तो आपको याद रखना पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी। आपको याद रखना हिंद केसरी। आपको याद रखना है एक जन आदमी लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक। लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक क्या किए, केसरी नाम के एक पत्रिका का प्रकाशन किए। जब उसका प्रकाशन किए तो उसको जेल में अंदर डाल दिए लगातार छह साल के लिए। आप अगर मान के चलो वो उसको लिखे थे मराठी, मराठी हमको समझ नहीं आता, और दूसरा वो लिखे थे इंग्लिश में। अभी 2022 में देखोगे तो आदमी लोग को अंग्रेजी नहीं आ रहा है, उस टाइम में अंग्रेजी का तो ई नहीं आ रहा होगा उन लोग को, ठीक है जी। तो आपको याद रखना है उसी का छत सॉरी हिंदी रूपांतरण किए कौन, माधवराव सप्रे। माधवराव सप्रे को याद रखना, चूंकि ये क्या था, मराठा का था, महाराष्ट्र का था, इसलिए इसका पब्लिकेशन, इसका संपादन कहाँ से हुआ था, नागपुर से। प्रश्न ये भी पूछा हुआ है, आपको याद रखना कौन, माधवराव सप्रे। क्लियर जी, आपको प्रश्न ऐसा सब पूछा गया है। इसको जैसे क्या करते हैं, इसका संपादन करते हैं, इनको भी जेल में डाल दिया जाता है, लेकिन इनके माता के द्वारा, इनके पिता के द्वारा और इनको खुद क्या द्वारा अंग्रेजों को क्या देने पर, निवेदन करने पर, क्षमा याचना करने पर इनको छोड़ा जाता है। लेकिन एक जन आदमी है कौन, लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक, वो अभी तक जेल में है। और कौन से जेल में है आप मेरे कमेंट करके बताएं। एक जेल का नाम था मांडले जेल। मांडले जो जेल था वहां पे क्या था, इनको अंदर कर दिया गया था लगातार छह साल बाद। अब वो निकलेंगे गब्बर इस बैक। तो अगला प्रश्न देखते हैं भाई, अगला हमारे लिए प्रश्न कौन है, 1907 के सूरत अधिवेशन में किस नेता ने छत्तीसगढ़ का प्रतिनिधित्व किया था? आपको याद रखना है 1907। यहां से आपको भारत में एक प्रश्न पूछता है भारतीय इतिहास में कि पहली बार <clears throat> आपका कांग्रेस का विभाजन कब हुआ था, 1907। पहली बार, पहली बार कांग्रेस का विभाजन, आप सुने हो ना लाल बाल पाल, मतलब नरम दल और गरम दल। तो नरम दल और गरम दल में यही 1907 के सूरत अधिवेशन में ही तो अलग हुए थे क्या। तो याद रखना छत्तीसगढ़ के कौन कौन लोग इसमें क्या थे, शामिल थे, ये तीनों के तीनों शामिल थे। आपको याद रखना है क्या, सूरत, जैसे किसी सूरत देखोगे तो क्या बोलते हैं, सत्यम शिवम सुंदरम। तो आपको याद रखना क्या, सत्यम शिवम आ गया और सुंदरम आ गया, और सत्यम शिवम, सत्य कौन बोलते हैं, नारायण जी बोलते हैं। तो आपको याद रखना है क्या, शिवराज मुंजे, सुंदरलाल शर्मा, आपको याद रखना है क्या, नारायण दास मेधावाले। तो ये तीनों के तीनों गए थे। लेकिन अगर आपको पूछेगा प्रतिनिधित्व कौन किए हैं, तो पंडित सुंदरलाल शर्मा। पंडित सुंदरलाल शर्मा 1906 में कांग्रेस का स्थापना हुआ।
कांग्रेस का स्थापना। और कांग्रेस का स्थापना हुआ तो ये प्रथम व्यक्ति थे जो जुड़े थे, तो प्रथम क्या थे ये जी, कांग्रेसी थे जो कांग्रेस से जुड़े हुए थे, ठीक है। अभी वाला कांग्रेस की बात नहीं हो रही है, ठीक है भाई, वो बात हो रही पहले वाले कांग्रेस के। पंडित सुंदरलाल शर्मा 1906 में कांग्रेस का स्थापना हुआ, उसके बाद जुड़े थे, अगले साल सूरत में अधिवेशन हुआ, ये तीनों तीनों गए थे। आपको याद रखना केलकर साहब, यहाँ से भी आपको प्रश्न पूछा जाता है, इस क्या हुआ <clears throat> अधिवेशन में बैठ के आए, अब वहां से हुआ, उसके बाद छत्तीसगढ़ जो है वो मध्य प्रांत, मध्य प्रांत एवं बरार का क्या हुआ, मध्य प्रांत एवं बरार का क्षेत्रीय या इसी बोल सकते हैं प्रांतीय अधिवेशन हुआ। यहां से भी प्रश्न आएगा भैया आपको, इसलिए बता रहा हूं क्या हुआ, इसका क्षेत्रीय या प्रांतीय अधिवेशन हुआ। तो अधिवेशन का नाम याद रखना, तीसरा अधिवेशन, ये प्रश्न पूछा हुआ कितने नंबर का अधिवेशन था, कब हुआ, 1907 में हुआ, ये भी प्रश्न पूछा हुआ है। अगला भी प्रश्न पूछा हुआ कहाँ हुआ, तो रायपुर में हुआ था, ये भी प्रश्न पूछा हुआ है, ठीक है जी। आपको ऑप्शन में देगा क्या, जबलपुर, आपको ऑप्शन में देगा मंडला, आपको ऑप्शन में देगा रायपुर। आपको लेना है भाई तीसरा। तीसरा आपके लिए कहाँ हुआ था, रायपुर में। कब हुआ था, 1907 में हुआ था, तीसरा अधिवेशन हुआ था। तीनों तीनों प्रश्न पूछे हुए, इसी की अध्यक्षता किए थे। तो ये हो गया आपके लिए चौथा प्रश्न कि आपके लिए केलकर जो साहब है इनकी अध्यक्षता किए थे किसका, मध्य प्रांत एवं बरार के प्रांतीय अधिवेशन का। ये प्रांतीय अधिवेशन तीसरा अधिवेशन था, 1907 में हुआ था, रायपुर में आयोजित हुआ था। इसी के अध्यक्ष कौन थे, केलकर साहब। क्लियर जी। प्रश्न आपको ऐसे बनते हैं, तो एक ही प्रश्न में ज्यादा से ज्यादा चीजों को देखो, ज्यादा से ज्यादा चीजों को पढ़ो, क्योंकि पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा इंडिया। आगे चले क्या जी, अगला याद रखना है हमको, राज्य में होम रूल आंदोलन का प्रारंभ करता किसे माना जाता है। अब ये होम रूल लीग, आपको मैं प्रश्न को ऐसे फॉर्मेट करता हूं कि चीजें आपसे जमे। इससे पहले एक जन आदमी देखें हम लोग, कौन, लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक। इतना लंबा अगर उनका नाम है लोकमान्य, लोगों में मान्य, लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक। आप क्या किए, <coughs> केसरी का संपादन किए, उनको छह साल के लिए मांडले जेल में डाल दिए। अब उनका जो पब्लिक फॉलोइंग है, लोकमान्य बोला जाता है ना, लोगों में उनकी फोन फॉलोइंग भारत जबरदस्त टाइप का। अब एक आदमी था गब्बर इज बैक, पिक्चर देखे हो ना, तो गब्बर अब क्या होने वाला है, बाहर आने वाला। जैसे ये बाहर आए लोगों का एकदम भीड़, आए बाएं टाइप का भीड़, लोग बोल रहे हैं कि हमारा नेता कौन हो, तिलक जी जैसा हो करके, तो बोल रहे हैं लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक। वो जैसी आए आप बोले कि हमको हमारे हाल पे छोड़ दो। यहीं पर तो बोलते हैं क्या कि क्या आजादी जो है, स्वतंत्रता है, क्या हमारे लिए जन्म सिद्ध अधिकार है और हम इसे क्या करेंगे, लेकर रहेंगे। यही बोलते हैं कौन, आपके लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक, और वो चालू करते हैं होम रूल लीग। तो आपको याद रखना होम रूल लीग। तो ये होम रूल लीग का उद्घाटन कब हुआ था आपका? 1916 में। कहाँ से हुआ था आप मेरे पता है भाई? बेलगांव। बेलगांव है आपको कहाँ पड़ता है? पुणे। तो बेलगांव पुणे से क्या हुआ था? प्रारंभ हुआ था आपके लिए एक लीग, कौन सा, जिसे क्या बोलते हैं हम लोग? होम होम रूल आंदोलन। ये बोले अभी तक भारत में स्वतंत्रता का कंसेप्ट नहीं आया, अभी तक हम नहीं सोच पा रहे कि हम स्वतंत्र हो जाएंगे। क्यों? 1600 से गुलामी करते करते आ रहे हैं और उस गुलामी से हम लोग कहाँ पहुंच गए? 1916 तक। ठीक है जी। तब क्या किया गया, होम रूल लीग आया, उसके दो ब्रांच थे। तो आपको अगला ब्रांच पूछेगा, एक एनी बेसेंट का ब्रांच था, तो एनी बेसेंट वाला ब्रांच नहीं था, हमारा था तिलकवादी। तो आपको याद रखना ये पूछता है कौन सा होम रूल लीग था, तो तिलकवादी आंदोलन था हमारे छत्तीसगढ़ का। तो ये प्रश्न आपको पूछता है तिलकवादी होम रूल शाखा था भाई छत्तीसगढ़ का। क्लियर <coughs> क्लियर जी। आगे चलते हैं, इसमें वामन राव लाखे यही अध्यक्ष बने थे। तो ये प्रश्न भी पूछा हुआ है कि छत्तीसगढ़ में होम रूल आंदोलन के अध्यक्ष कौन है? वामन राव लाखे। आपको प्रारंभ करता है कौन? पंडित रविशंकर शुक्ल। तो आपको याद रखना भाई प्रारंभ करता, ठीक है जी। आपको याद रखना है लक्ष्मण राव, आपको याद रखना है मूलचंद बागड़ी, ये चारों के चारों शामिल थे किसमें? छत्तीसगढ़ के होम रूल लीग में। आपको याद रखना है तिलकवादी होम रूल लीग आंदोलन था, अध्यक्ष थे आपके लिए वामन राव लाखे, प्रारंभ करता थे हमारे लिए कौन? पंडित रविशंकर शुक्ल। क्लियर जी। आगे बढ़े क्या, अगला हमारा प्रश्न है और हमारा अंतिम प्रश्न है, 1920 के असहयोग आंदोलन के दौरान किसने राय साहब की उपाधि छोड़ी? इसमें एक चीज आपके लिए गलत है, आप मेरे क्या करें कमेंट करके बताएं कि इसमें क्या चीज मिस्टेक है, क्या चीज गलत है। ठीक है जी। पहला बोल रहा है वो <coughs> राय बहादुर ना, दूसरा लिखा है क्या काजी शमशेर खान, तीसरा लिखा है वामन राव लाखे, चौथा लिखा है आपके लिए क्या बाजी राव कृदंत। इसमें बोल रहा है राय और इसमें लिखा है राव, तो आपको याद रखना है क्या वामन राव लाखे जी है, इन्होंने अपनी राय साहब की उपाधि छोड़ी। और इन्होंने जब अपना क्या किया जी, राय साहब की उपाधि जब छोड़ी ना, तो इनको जनता ने लोकप्रिय की उपाधि दी। दोनों प्रश्न पूछा हुआ है कि जनता ने किसको लोकप्रिय होने की उपाधि दी, लोकप्रिय की उपाधि दी, तो इनको दिया था। और बोलेंगे कि राय साहब की उपाधि किसने छोड़ा था, वामन राव लाखे। जो काजी शमशेर खान है, इन्होंने खान साहब, इन्होंने खान साहब की उपाधि तोड़ी थी। यह भी प्रश्न आपको पूछ सकता है भाई, ये प्रश्न पूछा हुआ है ना, आपको याद रखना। इसको काट दो भाई, आपको याद रखना राय बहादुर भी आपके लिए क्या था जी, एक उपाधि था भाई, अब ये आदमी जो छोड़ा था वो कौन था? नागेंद्र, सॉरी नागेंद्र नाथ, और किसी किसी बुक में देखोगे तो वो लिखता है नागेंद्र नाथ डे, आदमी एक ही था। इन्होंने राय बहादुर की उपाधि छोड़ा था। आपको याद रखना है बाजीराव कृदंत। ये जो बाजीराव कृदंत है ये धमतरी के जमींदार थे भाई, 1920 में धमतरी के क्या है, जमींदार है। और साथ में आपके लिए क्या, <clears throat> धमतरी महासमुंद के क्या थे ये, धमतरी महासमुंद के क्या थे ये, विधानसभा सदस्य थे। तो वहां से विधानसभा सदस्यता से क्या दिए थे, इस्तीफा। तो आपको पूछेगा कौन आदमी त्याग पत्र दिया था, तो यही वो आदमी था जो क्या किया था, त्याग पत्र दिया था, बाजीराव कृदंत। ये बाजीराव कृदंत के बारे में हम कल के वीडियो में भी देखेंगे, वो, वो वीडियो हमारे लिए जबरदस्त रहेगा। तो कल हम पढ़ेंगे 1920 से लेकर कहाँ तक होते हैं, वो देखते हैं कि 1940 तक होता है कि हम आज़ादी ले लेते हैं। क्लियर जी? तो अगले वीडियो में हम मिलेंगे। तो ये था अब तक के लिए, अब क्या आपके लिए आधुनिक छत्तीसगढ़ का इतिहास। क्लियर जी? उम्मीद करूंगा कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको चीज़ों को मैं याद कराने में, आपको ये पूरा जो वीडियो था उसको सरल बनाने में, सहज बनाने में सक्षम रहूंगा, तो आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अगर आप चाहेंगे आपको अच्छा लगा होगा तो आप क्या करें, कमेंट करके बताएं कि सर आपका पढ़ाने का शैली आपको कैसे लगता है। क्लियर जी? तब तक हम लोग अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। पढ़ते रहिए और बढ़ते रहिए।